Hello everyone, welcome back to DAKSHTA Academy channel. तो कैसे हैं आप सर? तो Science की हमारी सीरीज़ चल रही है जिसमें हम जो गवर्नमेंट एग्जाम्स में Repeated Important Questions होते हैं वो हम टॉपिक वाइज कंप्लीट करते हैं। आज का जो हमारा टॉपिक है वो टॉपिक है टिश्यूज़ यानी कि उत्तक। इस टॉपिक पर पहले मैं डिटेल्ड वीडियो बना चुकी हूँ जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में दिया गया है। आज इससे रिलेटेड जितने भी Important Questions बनते हैं, टिश्यूज़ में भी सिर्फ एनिमल tissue यानी कि जो जंतु उत्तक आज हम कंप्लीट करेंगे, पादप उत्तक या प्लांट टिश्यूज़ हम जो है वो नेक्स्ट वीडियो में कंप्लीट करेंगे। तो अभी हम देखेंगे कि टिश्यूज़ की थोड़ी सी इंट्रोडक्शन और साथ में इससे रिलेटेड जो लास्ट ईयर्स में गवर्नमेंट एग्जाम्स में जो Repeated Questions पूछे गए हैं बार बार उनके बारे में हम डिस्कशन करेंगे। तो वीडियो के एंड, uh, लास्ट तक बने रहे ताकि आपका कोई भी क्वेश्चन मिस ना हो। वीडियो अगर अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर कर लें और चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें ताकि जब भी हमारी वीडियो आए आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। तो शुरू करें। सबसे पहले तो स्टडी ऑफ टिश्यूज। टिश्यूज की यहाँ तो सबसे पहले मैं स्पेलिंग गलत लिख दी है तो ठीक कर देती हूँ, नहीं तो आप लोगों का कमेंट आएगा कि मैम आपने जो है स्पेलिंग तो गलत लिखी हुई है। तो स्टडी ऑफ टिश्यूज, उत्तकों के अध्ययन को हम क्या कहते हैं? तो क्या कहते हैं? हिस्टोलॉजी। तो स्टडी ऑफ टिश्यूज क्या कहलाता है? हिस्टोलॉजी। इससे भी रिलेटेड एक क्वेश्चन जो है आ चुका है कि हिस्टोलॉजी जो शब्द है वो सबसे पहले किसके द्वारा दिया गया? तो किसने दिया? मेयर ने। तो हिस्टोलॉजी शब्द किसने दिया? मेयर ने, जिन्होंने हिस्टोलॉजी शब्द दिया और स्टडी ऑफ tissue हिस्टोलॉजी कहलाता है। अब मेन चीज आती है कि आखिर टिश्यूज या उत्तक होता क्या है। तो टिश्यूज क्या है? आपके ग्रुप ऑफ सेल्स है। तो ये मान लीजिए क्या है, आपके अलग-अलग सेल है। तो ये इनका पूरा एक ये जो ग्रुप बन गया अलग-अलग सेल का, ये जो ग्रुप बन गया जिनका सेम फंक्शन होता है, सेम इनकी जो है ओरिजिन है, सेम इनका स्ट्रक्चर है, तो ऐसे ग्रुप ऑफ सेल्स को हम क्या कहते हैं? टिश्यूज। तो टिश्यूज क्या हो गया? tissue क्या है? एक सेल का एक ग्रुप है जिसका, अ, सेम जो है फंक्शन होता है, सेम ओरिजिन होता है और सेम स्ट्रक्चर या संरचना होती है। एनिमल टिश्यूज की अगर बात करें, हम सभी एनिमल टिश्यूज की बात करें तो हमारे अंदर जो है tissue जो है वो चार तरह का है। कौन कौन से? Epithelial tissue, muscular tissue, connective tissue और नर्वस tissue. तो ये चार तरह का tissue पाया जाता है। इनमें भी जो है आगे पार्ट्स हैं, इनमें भी जो है अलग-अलग तरह के tissue पाए जाते हैं। जैसे कि अगर हम कनेक्टिव tissue देखें तो कनेक्टिव tissue में कई प्रकार के आपके tissue मिलते हैं। जैसे बोन भी आपका क्या है, एक कनेक्टिव tissue है। अ, इसी तरह जो आपके जॉइंट्स में आपका जो लिम्फ है, एडिपोज tissue है। तो ये सब जो है, ये जो चार मेन टिश्यूज है इसके अंतर्गत ही आते हैं। तो याद रखिएगा, एनिमल टिश्यूज सिर्फ चार तरह के हैं। कौन कौन से? Epithelial tissue, muscular tissue, connective tissue और नर्वस tissue. इनके बारे में अगर आपको डिटेल से जानना है इस टॉपिक के बारे में, तो नीचे दिए गए लिंक, डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया गया है, कमेंट बॉक्स में लिंक दिया गया है, वहाँ से आप पूरी वीडियो देख सकते हैं। तो अब हम चलते हैं टिश्यूज़ के Important Questions के बारे में, जो कि प्रीवियस ईयर्स में गवर्नमेंट एग्जाम्स में बार-बार रिपीट हुए हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है डेड सेल या tissue इन लिविंग बींग्स। तो लिविंग ऑर्गेनिजम्स यानी कि जो हमारे अंदर भी जीवित जो लोग होते हैं उनमें अगर कोई सेल या फिर जो tissue है वो आपका मर जाए, डेड हो जाए, तो उसको हम क्या कहते हैं? तो ऐसे सेल्स को हम क्या कहते हैं, ऐसे टिश्यूज को क्या कहते हैं जो लिविंग बींग्स में क्या है, जो मर जाते हैं, तो इसको हम क्या कहते हैं? इसके लिए एक टर्म यूज होती है जिसे हम क्या कहते हैं? नेक्रोसिस। क्या कहते हैं? नेक्रोसिस। तो याद रखें, इंपॉर्टेंट है। नेक्रोसिस क्या है? जब हमारे अंदर लिविंग बींग्स के अंदर जो सेल्स या tissue जो है मर जाते हैं तो उनके लिए जो टर्म यूज की जाती है उसे हम क्या कहते हैं? नेक्रोसिस। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपसे कि ये जो इस क्वेश्चन में हम दो तीन, इस फैक्ट में हम दो तीन चीज़ें ऐड करेंगे जो बार बार पूछी गई हैं, तो एक ही पॉइंट में हम कवर करेंगे, बार बार जो है अलग अलग पॉइंट्स इसके नहीं बना रही हूँ मैं। तो ऐसा tissue का आपका नाम बताना है जिसमें no cell division after birth, जन्म के बाद कोई भी कोशिका विभाजन नहीं होता। इसके साथ ही दूसरा क्वेश्चन भी आप ऐड कर सकते हैं, हमारे शरीर की सबसे लंबी जो कोशिका कौन सी है, सबसे लंबा सेल कौन सा है जो कि कभी डिवाइड नहीं होता, तो कौन सा है आपका? नर्वस tissue. तो जो आपका तंत्रिका उत्तक, इसको हिंदी में क्या कहते हैं, तंत्रिका उत्तक, या जो आपका नर्वस tissue है, ये हमारे जन्म के बाद, बर्थ के बाद जो है कभी डिवाइड नहीं होता है। और नर्व की, नर्व tissue की जो आपकी स्ट्रक्चरल यूनिट है वो क्या है? न्यूरॉन या नर्व, जो कि हमारे शरीर की सबसे लंबी कोशिका या सेल भी है। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। उसके बाद ब्लड यानी कि जो आपका रक्त है, ये किस प्रकार का tissue है? मैंने शुरुआत में चार प्रकार के tissue बताए हैं, एपिथेलियल, मस्कुलर, कनेक्टिव या आपका नर्वस tissue. इन चारों में से कौन से प्रकार का tissue है आपका ब्लड या रक्त? तो ये कौन से तरह का tissue है? ये है आपका कनेक्टिव tissue.
कौन सा है? Connective tissue. क्लियर? उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन से tissue को या कौन से उत्तक को हमारे शरीर का सुरक्षा कवच कहा जाता है, एक प्रोटेक्टेड शेल कहा जाता है? तो कौन से tissue को कहा जाता है? तो कहा जाता है आपके एपिडर्मिस tissue को। तो एपिडर्मिस tissue जो कि हमारे शरीर में जो बाहरी है, जो हमारा शरीर को बाहरी तौर पर जो कवर करता है, तो ये आपके ऊपर जो स्किन के ऊपर कौन सा tissue है, ये है आपका एपिडर्मिस tissue, जिसे कहा जाता है कि ये हमारे शरीर का जो है सुरक्षा कवच है, जो कि हमारे शरीर के टेम्परेचर रेगुलेशन में भी हेल्प करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये जो मैंने स्टार्टिंग में बता दिया आपको कि हिस्टोलॉजी क्या है, किसकी स्टडी को हिस्टोलॉजी कहते हैं। तो स्टडी ऑफ tissue यानी कि ऊतकों के अध्ययन को हम क्या कहते हैं, हिस्टोलॉजी। और हिस्टोलॉजी जो शब्द है वो किसने दिया, मेयर ने। तो ये चीज़ याद रखें कि इंपॉर्टेंट है। हिस्टोलॉजी जो टर्म है वो मेयर द्वारा दी गई, मेयर साइंटिस्ट के द्वारा दी गई। नेक्स्ट है, हमारे शरीर को गर्म करने में कौन सा tissue मेनली हेल्प करता है? तो वो हेल्प करता है एडिपोज tissue या फैटी tissue, जो कि किसके अंतर्गत आता है, कनेक्टिव tissue के अंतर्गत आता है। तो हमारे शरीर में जो है आपके गर्म करने के लिए आप देखेंगे तो जो आपके मोटे लोग हैं, उन जिनमें आपका फैट्स ज़्यादा है, उनको ठंड क्यों कम लगती है, क्योंकि उनकी जो है उनमें ज़्यादा फैट पाया जाता है, जो कि उनको गर्मी से या फिर ठंड से जो है उनको बचाता है। तो इसको हम क्या कहते हैं, फैटी tissue, जो कि कनेक्टिव tissue के अंतर्गत आता है। इसी को हम एडिपोज tissue के नाम से भी जानते हैं। नेक्स्ट है सिबेशियस ग्लैंड कहाँ, हम्म तो सिबेशियस ग्लैंड जो है वो कहाँ पाया जाता है? सिबेशियस ग्लैंड जो कि पसीने का स्रावण करता है, तो वो आपके कहाँ पाया जाता है? ये आपके एपिडर्मिस tissue में ही डर्मिस के अंतर्गत पाया जाता है। तो एपिडर्मिस की जो बाहरी अगर आप लेयर देखेंगे तो वो जिसे हम एपिडर्मिस कह रहे हैं वो आपकी डेड टिश्यूज की बनी होती है। इसके अंदर एक पतली सी लेयर होती है, इसके अंतर्गत एक और लेयर होती है जिसे हम डर्मिस कहते हैं, जो कि लिविंग सेल्स की बनी होती है। इसके द्वारा जो है आपकी सिबेशियस ग्लैंड का, डर्मिस के द्वारा सिबेशियस ग्लैंड यानी कि जो पसीने की ग्रंथि है उसका स्रावण होता है। एक और चीज़ ऐड कर ले कि जो आपके शरीर में जो आपके नेल्स हैं या फिर जो एनिमल्स में सींग पाए जाते हैं, खुर पाए जाते हैं, वो किसके बने होते हैं? तो आपके केराटिन के बने होते हैं। किससे बने होते हैं?
केराटिन, जो कि डेड सेल से बना होता है। केराटिन कहाँ होता है? आपके एपिडर्मिस में ही, एपिडर्मिस tissue का ही यह आपका भाग होता है जो कि डेड सेल से बना होता है। तो याद रखिएगा कि नख, खुर जो एनिमल्स में या सींग होते हैं वो आपके केराटिन के बने होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लैक्राइमल ग्लैंड के द्वारा क्या स्रावित होता है, किसके, किसका सिक्रेशन जो है होता है? तो किसका सिक्रेशन होता है? टीयर्स का, आंसुओं का जो स्रावण है वो हमारी आंखों में किसके द्वारा होता है? लैक्राइमल ग्लैंड के द्वारा। नेक्स्ट है कि स्टिमुलस या संवेदना का संचार हमारे शरीर में एक भाग से दूसरे भाग में किस tissue या उत्तक के द्वारा होता है? तो कौन से tissue से होता है? आपका नर्वस tissue, यानी कि तंत्रिका उत्तक क्या करती है, जिसमें इसमें जो आपके न्यूरॉन पाए जाते हैं, जो एक नर्व सेल होती है, एक नर्व कोशिका होती है आपका, वो इस तरह से हमारे पूरे शरीर में जुड़े होती हैं कि वो जो भी इंस्ट्रक्शंस हमारे ब्रेन के द्वारा पूरे शरीर के लिए लागू की जाती है, जो भी इंस्ट्रक्शंस जो है हमारे मस्तिष्क के द्वारा पूरे शरीर के लिए दी जाती है, तो वो हमारे शरीर में कैसे पहुंचाता है? नर्व tissue या जो एक नर्व सेल के माध्यम से, जो एक नर्व सेल दूसरे नर्व सेल से जुड़ा है, दूसरा तीसरा, तो इस तरह पूरे हमारी बॉडी में जो नर्वस tissue फैला हुआ है, जिसके माध्यम से स्टिमुलस या संवेदना एक भाग से दूसरे भाग में पहुंचाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिगामेंट किसको जोड़ता है? तो लिगामेंट आपका अस्थि से अस्थि या बोन को बोन से जोड़ता है। ये क्वेश्चन काफी कंफ्यूजिंग है लिगामेंट और टेंडन का, तो इनमें कंफ्यूजन रहती है, तो याद रखिएगा लिगामेंट बोन को बोन से जोड़ता है, जबकि टेंडन जो है वो बोन को आपके मस्कुलर tissue या मांसपेशियों से जोड़ता है। तो ये आपका क्या है, यहाँ पर शोल्डर पे भी एक टेंडन है जो आपकी मस्कुलर tissue को क्या है आपकी बोन से जोड़ता है, इसे हम टेंडन कहते हैं। जबकि लिगामेंट बोन को, ये आपकी बोन है, इसको दूसरी बोन से आपका कौन जोड़ेगा, लिगामेंट जोड़ता है। नेक्स्ट है मसल्स में थकान, कई बार आप काफ़ी घूम लेते हैं, काफ़ी चल लेते हैं, तो आपकी मसल्स में, पैरों में जो है, पैरों की मसल में थकान की महसूस होती है। तो क्यों थकान फील होती है? क्योंकि आपकी मसल्स में, मस्कुलर tissue में कौन सा एसिड जमा हो जाता है, वो जमा हो जाता है लैक्टिक एसिड या लैक्टिक अम्ल। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो बोन जो आपका tissue है, बोन जो कि एक कनेक्टिव tissue का एक प्रकार है, उसमें एक कैनाल पाई जाती है जिसका नाम है हैवर्सियन कैनाल। ये क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाता है कि हैवर्सियन कैनाल किसमें पाई जाती है, फिशेस में, बर्ड्स में, रिप्टाइल्स में या मैमल्स यानी कि स्तनधारियों में। तो हैवर्सियन कैनाल हमारी बोन्स में पाई जाती है, तो ये कहाँ पाया जाता है? आपके मैमल्स यानी कि स्तनधारियों में हैवर्सियन कैनाल पाई जाती है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आपके जो बोन जॉइंट्स हैं, अस्थियों का जोड़ है, उनमें कौन सा फ्लूइड या द्रव्य पाया जाता है? तो इसमें कौन सा फ्लूइड पाया जाता है बोन जॉइंट्स में? साइनोवियल फ्लूइड या साइनोवियल द्रव्य, जो कि हड्डियों के जॉइंट्स के बीच में पाया जाता है, जिससे कि हड्डियों के बीच में कोई फ्रिक्शन या जो प्रेशर है वो ना पड़े। तो इसे हम क्या कहते हैं? साइनोवियल फ्लूइड। तो ये थे Important Questions जो कि एनिमल tissue से बनते हैं। इसके अलावा एक और दो क्वेश्चन मैं आपसे पूछती हूँ, आप नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि हमारे शरीर की सबसे बड़ा जो मसल है, मस्कुलर tissue है, वो कौन सा है? सेकंड क्वेश्चन, हमारे शरीर की सबसे छोटी मसल या उनकी जो सबसे छोटा मस्कुलर tissue है वो कौन सा है? तो सबसे बड़ी मसल का नाम बताना है और सबसे छोटी मसल का जो पेशी है हमारे शरीर का, उनका आपको आज जो है वो नाम बताना है। I hope आपको वीडियो समझ आई हो, कोई डाउट रह गया हो नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछ लें। तो और अगर आपको इस tissue की, इस टॉपिक की डिटेल वीडियो चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स या कमेंट बॉक्स में लिंक दिया गया है, वहां से जाकर आप डिटेल वीडियो देख सकते हैं। या Biology की कोई भी वीडियो अगर आपको देखनी है तो Biology फोल्डर का भी नीचे मैं जो है लिंक दे दूंगी, आप वहां से जाकर Biology की कोई भी वीडियो देख सकते हैं। इसके अलावा आप हमें फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, Telegram, Twitter पर, जिसका लिंक नीचे दिया गया है। आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thank you so much.